हेलो एवरीवन, आज हम Herbert ब्लूमर द्वारा दी गई प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के सिद्धांत को समझेंगे। Herbert ब्लूमर का जन्म अमेरिका में सन 1900 में हुआ था। ये जॉर्ज हर्बर्ट मीड के शिष्य थे। इनके एकेडमिक जीवन का एकमात्र उद्देश्य यह था कि ये अपने गुरु जॉर्ज हर्बर्ट मीड के सिद्धांत प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद को आगे बढ़ाएँ और उन्हें ऊंचाइयों तक पहुंचाएँ। 1969 में प्रकाशित अपनी पहली पुस्तक symbolic interactionism perspective and method में इन्होंने सिंबॉलिक इंटरैक्शनिज्म को समझाया, जिसमें इन्होंने व्याख्या की कि किस तरह एक व्यक्ति सामाजिक व्यक्ति की तरह विकसित होता है और इन्होंने मीड के स्व के सिद्धांत को एक्सेप्ट किया। उसके लिए इन्होंने एक नवजात शिशु के विकास के क्रम को देखा और इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि जिस प्रकार शिशु अपने माता पिता को हँसते हुए देखता है तो वो भी हंसता है और इसी प्रकार शिशु का रोना, हंसना, खिलखिलाना ये सब भी प्रतीक है जिसके माध्यम से नवजात शिशु समाज को समझता है और समाज भी शिशु को समझता है। इसी प्रकार जब नवजात शिशु अपने बाल्यावस्था में आता है या वयस्क अवस्था में आता है तो वह प्रतीकों के माध्यम से ही अपना विकास करता है और प्रतीकों में सबसे ताकतवर प्रतीक है भाषा। जो व्यक्ति जितना अधिक भाषा जानता है वो उतना अधिक, उतने अधिक लोगों के साथ अंतःक्रिया कर सकता है। और इसके साथ साथ मनुष्य ही एक ऐसा जीव है जिसके जिसे ईश्वर ने बुद्धिजीवी बनाया है, जिसके पास ज्ञान है, संस्कृति है, भाषा है, वह अपनी भावनाएँ व्यक्त कर सकता है, अपने विचारों का आदान प्रदान कर सकता है। इसके साथ साथ चित्र भी एक प्रतीक है जो कि काम घंटों के भाषण नहीं कर पाते, कभी-कभी एक चित्र ही कर देता है। चित्रों में तो ये माना जाता है कि उनमें लाखों की ज़ुबान होती है। छोटे बच्चे जो होते हैं उनके बुक्स में अक्सर चित्र के साथ उन्हें समझाया जाता है ताकि वो उस फ़ोटोग्राफ्स को देखकर पढ़ें तो उन्हें और जल्दी सब कुछ क्लियर होगा। इसी प्रकार अगर हम कोई कार्टून देखते हैं, जैसे मुझे टॉम एंड जेरी याद आ रहा है, उन दोनों की जो झगड़े हम देखते थे, क्यूट से जो झगड़े होते थे, वो हम उनके एक्सप्रेशन को देख के ही समझ में आ, आ जाता था कि वो क्या कर रहे हैं। इसी प्रकार जैसे कोई डांसर डांस करती है तो उसके फेस एक्सप्रेशन को देख के हम उन उसके भावों को समझ जाते हैं कि वो क्या प्रेजेंट करने की कोशिश कर रही है। इसी प्रकार हम अगर किसी अलग अलग स्टेट या अलग प्रांत में गए हैं तो वहाँ के लोगों की वेशभूषा देख के समझ जाते हैं कि वो कौन है, कहाँ के हैं, किस क्षेत्र के निवासी है। या कभी-कभी किसी के कपड़ों को देखकर हम उनका अनुमान लगा लेते हैं कि ये कौन से जाति बिरादरी के होंगे। या अगर हम किसी किसी फंक्शन में गए हैं तो हमें बताने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती कि दूल्हा दुल्हन कौन है, हम उनके ड्रेस को देख के, उनके पोशाक को देख के समझ जाते हैं। कभी हम किसी ऐसे जगह पे पहुँच गए जहाँ बहुत खुशियाँ हैं या बहुत कोई दुखी है तो वहाँ के लोगों के पोशाक देख के ही हम समझ जाते हैं। जैसे किसी महिला को अगर हम वाइट कलर की साड़ी में देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि यह विडो होगी या अगर किसी परिवार में सारे लोग सिर मुंडाए हुए हैं तो हम समझ जाते हैं कि कुछ दुखद घटना घटी होगी होगी। तो ये सारी हम छोटी छोटी चीज़ें अगर अपने आसपास देखें तो हम हर चीज़ प्रतीकों के माध्यम से ही समझते हैं। हम किसी के कलर से भी कभी कभी अनुमान लगा लेते हैं कि ये कौन से धर्म को फॉलो करता होगा, या मंदिर को देख के हम जान जाते हैं बाहर से ही कि इस टाइप का स्ट्रक्चर है और ओम बना हुआ है, उसमें झंडे लगे हुए हैं तो ये मंदिर होगा, ये मस्जिद होगा। मतलब हर एक चीज़ अगर हम देखें समाज में तो हम प्रतीकों के माध्यम से ही अपना विकास करते हैं। ब्लूमर ने तो यहाँ तक ये भी कहा है कि अगर प्रतीक को मानव से हटा दिया जाए तो मानव मात्र एक पत्थर बन के रह जाएगा। मानव प्रतीकों के बिना कुछ भी नहीं है। हम अपने हाव भाव, एक्सप्रेशन, ये भी हम गुस्सा, ये भी हम अपने प्रतीकों के माध्यम से ही किसी को दिखाते हैं। जैसे हम अगर कभी बहुत ज़्यादा खुश हैं, हम हंस रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली सामने वाला देख के हमें जान जाएगा कि बहुत ज़्यादा खुश है। कभी हम गुस्से में आंखें लाल पीली हो रही है तो वो भी हमारे एक्सप्रेशन से ही समझ सकता है। मतलब इंसान एक प्रतीकों का एक पुतला है, प्रतीकों के बिना इंसान मात्र एक पत्थर है। इसलिए ब्लूमर ने कहा है कि अगर प्रतीक हटा लीजिए तो मनुष्य पत्थर की मूर्त बन जाएगा, उसमें ना कोई अर्थ होगा और ना कोई मनोभाव होगी। इस तरह अंतःक्रियावादी पूरी तरह व्यक्ति के व्यवहार की व्याख्या करते हैं और व्यक्ति के माध्यम से समाज को समझने की कोशिश करते हैं। Herbert ब्लूमर ने प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के सिद्धांत के विकास में चार महत्वपूर्ण पहलू बताए हैं। चलिए देखते हैं। पहला है निर्वचन या इंटरप्रिटेशन। ओके, तो पहले निर्वचन या इंटरप्रिटेशन का अर्थ देख लेते हैं। वैसे आप लोग को पता होगा कि इसका अर्थ क्या होता है, व्याख्या करना। जैसे हम किसी भी बाहरी, हम जब हमारा स्व किसी भी बाहरी समाज से टकराता है तो हम जो भी देखते हैं, समझते हैं या अनुभव द्वारा सीखते हैं, उसको हम इंटरप्रेट करते हैं, व्याख्या करते हैं कि ये सही है या गलत है। मीड के इस सिद्धांत को ब्लूमर ने ही एक लॉजिकल रूप दिया और बताया कि किसी भी व्यवहार या क्रिया में व्यक्ति ही डिसाइड करता है कि उसे अमुक दशा में कैसा व्यवहार करना चाहिए। Herbert ब्लूमर के प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के सिद्धांत में उन्होंने एक और बहुत महत्वपूर्ण बात कही थी, जो है उद्दीपन प्रत्युत्तर, स्टिमुलस रिस्पॉन्स। इसे याद रखिएगा बिल्कुल, क्योंकि एग्जाम में अगर उद्दीपन प्रत्युत्तर symbolic Interactionism के अंतर्गत आता है तो उसका आंसर Herbert ब्लूमर ही होंगे। अब समझ लेते हैं ये है क्या। प्रत्युत्तर पहले हम देखते हैं। प्रत्युत्तर हमें पता है रिस्पॉन्स, मतलब कोई भी व्यक्ति या कहीं भी हम कुछ देख रहे हैं उसका हम रिस्पॉन्स क्या देते हैं, क्या प्रतिक्रिया देते हैं, ये रिस्पॉन्स हुआ। ठीक है, यहाँ उद्दीपन से मतलब है कि हम किसी भी वस्तु या व्यक्ति से जब इंटरेक्ट हो रहे हैं तो हमें जो एक्साइटमेंट आता है, हम जो प्रोत्साहित होते हैं, उसे उद्दीपन कहा गया है। जैसे समझते हैं यहाँ, जैसे समाज कर्ता या व्यक्ति को उद्दीपन देता है, परंतु उद्दीपन का प्रत्युत्तर सीधा नहीं आता, बल्कि व्यक्ति या कर्ता का स्व व उद्दीपन में इंटरेक्शन होता है और बराबर विवाद चलता है और यह विवाद स्व व उद्दीपन द्वारा किया गया व्याख्या है या निर्वचन है। जब तक स्व उद्दीपन के निर्वचन से आश्वस्त या संतुष्ट नहीं होता, उसे स्वीकार नहीं करता है। इसलिए ब्लूमर ने उद्दीपन प्रत्युत्तर के बीच निर्वचन को महत्वपूर्ण स्थान दिया है। मतलब उद्दीपन प्रत्युत्तर में ब्लूमर ये मानते हैं कि उद्दीपन जो है व्यक्ति का जो एक्साइटमेंट है उसका प्रत्युत्तर सीधा नहीं आता, उसके बीच निर्वचन को वो स्थान देते हैं, निर्वचन का महत्वपूर्ण स्थान है। Means stimulus interpretation and response, उद्दीपन, निर्वचन और प्रत्युत्तर, यह माना है Herbert ब्लूमर ने। एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए हम कहीं सड़क से गुजर रहे हैं और वहाँ पे हमने देखा कि एक शोरूम है, वहाँ पे एक पम्पलेट लगा हुआ है जिसमें लिखा है फिफ्टी परसेंट ऑफ। अब हम उस फिफ्टी परसेंट ऑफ को देखकर हम हमारे जो हम, हमें उद्दीपन हुआ, मतलब एक्साइटमेंट हुई कि हमें वहाँ जाके कपड़े ले लेने चाहिए, ब्रांडेड कपड़े फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल रहे हैं। मतलब वो जो समाज है उसे करता या व्यक्ति को उद्दीपन दिया गया वो पम्पलेट के द्वारा कि वह उससे प्रोत्साहित हुआ कि यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ऑफ है, ये कभी-कभी ये मौका मिलता है। लेकिन उसका प्रत्युत्तर वह कर्ता तुरंत नहीं देता, मतलब वो मन में सोचता है, मन में सोचता है मतलब उसका स्व और उद्दीपन, मतलब जो उद्दीपन मिला है उसे, जो एक्साइटमेंट उसे हो रहा है उसे देखकर वो और उसका स्व दोनों इंटरप्रेट करते हैं, व्याख्या करते हैं कि मुझे अभी लेना चाहिए या नहीं, अभी मेरी ज़रूरत है या नहीं कपड़े लेने की, इस पैसे को मैं कुछ और यूज़ अच्छे काम में लगा सकता हूँ और ज़रूरत के काम में अभी उतनी ज़रूरत नहीं है मुझे कपड़े की। मतलब ये सारी इंटरप्रेट होती है। कहीं कहीं वो सोचेगा कि नहीं फिफ्टी परसेंट ऑफ कभी-कभी मिलता है, मौका मिला है ले लेना चाहिए, क्योंकि जब कभी हम कपड़े लेने जाते हैं तो हमें पसंद नहीं आता, पर जब हम आ, कोई प्लानिंग के बिना जब जाते हैं तो हमें बहुत सारे कपड़े पसंद आते हैं। ये बहुत सारे इंटरप्रेट उसके स्व और उद्दीपन के बीच होता है। और जब व्यक्ति का या कर्ता का स्व उद्दीपन से विवाद के फलस्वरूप संतुष्ट हो जाता है, आश्वस्त हो जाता है कि नहीं मुझे अब ये काम करना चाहिए, उसे स्वीकार करना चाहिए उस उद्दीपन को या नहीं, वो डिसाइड करता है व्यक्ति का स्व और वो निर्णय ले लेता है कि हाँ मुझे अब ले लेना चाहिए क्योंकि ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। तो तत्पश्चात वह उस उद्दीपन जो उसने देखा रोड के किनारे से, उस उद्दीपन का प्रत्युत्तर वह देता है, मतलब कि हाँ मुझे लेना चाहिए और स्वीकार करता है। यही है उद्दीपन प्रत्युत्तर का सिद्धांत Herbert Blumer के द्वारा। ऐसे ही हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स ले सकते हैं। अपने जीवन में ही हम देख सकते हैं कि हम किसी भी वस्तु या ऑब्जेक्ट को देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, वो हमको सोसाइटी हमको उद्दीपन देती है और उस उद्दीपन से हमारा स्व इंटरप्रेट करता है, व्याख्या करता है कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तत्पश्चात जब हम उद्दीपन से संतुष्ट होते हैं तो उसे स्वीकार करते हैं, अदरवाइज़ हम उसे रिजेक्ट करते हैं और उसका प्रतिउत्तर नेगेटिव या पॉजिटिव जैसे भी आ सकता है। यही है उद्दीपन प्रत्युत्तर का सिद्धांत। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, जैसे कोई ज़मीन है, कोई जो दलाल होते हैं उन्होंने कहा कि यहाँ पे ज़मीन बहुत सस्ती मिल रही है, आप ले लो। तो वहाँ वो उद्दीपन उसने, उस दलाल ने हमें दिया। अब हम डिसाइड करेंगे अपने स्व से इंटरप्रेट करके कि हमारे पास पैसे हैं या नहीं है, अभी हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, इतनी मेरी इनकम है या नहीं है, और तत्पश्चात हम उसका प्रत्युत्तर देंगे। यही है उद्दीपन प्रत्युत्तर। ब्लूमर ने अपने symbolic Interactionism में इसे इम्पोर्टेंट माना है। अगर आप जी एच मीड के वीडियो को नहीं देखें तो उसे देख लीजिए, उससे आपको और क्लियर होगा, क्योंकि हम ये स्टेप बाय स्टेप प्रतीकात्मक अंतर्क्रियावाद के बारे में ही पढ़ रहे हैं, जिसे अलग-अलग समाजशास्त्रियों ने अपने तरीके से दिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रतीकात्मक अंतर्क्रियावाद के लिए ब्लूमर ने तीन मौलिक आधार वाक्य बताए हैं। ये क्या है? फर्स्ट है मनुष्य की क्रियाओं में अभिप्राय या मीनिंग का महत्व। मतलब ब्लूमर के अनुसार मनुष्य की जो क्रियाएँ हैं उसमें प्रतीकों का मीनिंग बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि मनुष्य किसी वस्तु का अर्थ क्या निकालता है, क्योंकि वह उसी के अनुरूप कार्य करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई हमें कहता है कि चलो मूवी देखने चलते हैं या मूवी देखने का हमें निमंत्रण देता है, तो मूवी देखने से हम उसके मीनिंग को क्या निकालते हैं कि हाँ वहाँ जाना है, मौज मस्ती करना है, इंजॉय करना है, खाना पीना है, ये हम उसका मीनिंग निकालते हैं और इसी के अनुसार अपना कार्य करते हैं। उसी प्रकार अगर हमें कोई कहता है कि कि किसी के मैरिज में जाना है, तो वो अगर हमारे बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं तो हम उस तरीके का ड्रेसिंग डिसाइड करते हैं कि हम ये पहन के जाएंगे, या फिर थोड़ा दूर के हैं तो हम थोड़ा सा सिंपल टाइप का ड्रेस पहनते हैं। बहुत ज़्यादा खास की शादी हो रही है तो हम थोड़े से ज़्यादा रेडी होते हैं, या फिर हम ये डिसाइड हमारे जो हमारा जो मीनिंग निकलता है इससे कि मैरिज में जाना है, उससे उससे हम ये सोचते हैं कि इंजॉयमेंट होगा, वहाँ पार्टी होगी, वहाँ बहुत ज़्यादा इंटरटेनमेंट होगा। तो इसी प्रकार ब्लूमर ये मानते हैं कि हर जो भी मीनिंग होता है, जो प्रतीकों का जो मीनिंग होता है, उसे उसके बारे में व्यक्ति की चेतना अवश्य होनी चाहिए, व्यक्ति को उस प्रतीक को के बारे में जानकारी अवश्य होनी चाहिए, क्योंकि हर प्रतीकों की मीनिंग अगर व्यक्ति जानता है तो वह उसके अनुसार अपना व्यवहार या अपना कार्य करता है। सेकंड है अभिप्राय का स्रोत। सोर्सेस क्या है मीनिंग के, यह अभिप्राय का उद्गम कहाँ से होता है, उसका स्रोत कहाँ से है या क्या है, ये किससे जुड़ा है। तो ब्लूमर इस पे कहते हैं कि व्यक्ति अपने सहयोगियों, अपने साथियों, अपने विरोधियों के साथ जो इंटरेक्शन करता है, सोशल इंटरेक्शन करता है, उसी से वह इंटरेक्शन का मीनिंग निकालता है। मतलब जब हम सीधी से शब्दों में अगर बोला जाए तो जो मीनिंग है उसका उद्गम या उसका जो सोर्सेस है वो दूसरों के साथ किए जाने वाला सोशल रिलेशन ही है। ओके, थर्ड है निर्वचन में अभिप्राय की भूमिका क्या है। तो ब्लूमर का कहना है कि कर्ता के सामने जो भी वस्तु होती है, घटनाएँ होती है, प्रसंग होती है, उनका जो अर्थ है, मीनिंग है, उसको वह समझना चाहता है और उसको समझने के लिए उसकी व्याख्या करता है। व्याख्या यह सब निर्वचन है और इसके पश्चात व्यक्ति उस प्रतीकों का जो भी मीनिंग निकालता है उसी के अनुसार वह अपना कार्य करता है या व्यवहार करता है। तो इस प्रकार ब्लूमर ने symbolic Interactionism में तीन बेसिक सेंटेंस बोले हैं, जिसमें पहले है मीनिंग का महत्व, मतलब मीनिंग का क्या अर्थ निकालता है कर्ता और उसके सोर्सेस क्या हैं उस अर्थ को निकालने के लिए, वह अर्थ किस प्रकार निकालता है, तो वह निर्वचन के पश्चात ही अर्थ निकालता है और उसी के अनुसार अपना कार्य करता है। ओके, तीसरा पहलू ब्लूमर ने बताया है संरचना और प्रक्रिया। संरचना और प्रक्रिया क्या है? संरचना समाज की संरचना भी होती है। संरचना तो समाज का एक अंग है, क्योंकि समाज बहुत छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर बना हुआ है, जिसमें बहुत सारे समूह हैं, उच्च संस्थान है, नौकरशाही संगठन है, विभिन्न संस्था है, जिसमें सभी सब आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और एक समाज का स्ट्रक्चर रेडी करते हैं। अब इस स्ट्रक्चर या संरचना की भूमिका को ब्लूमर स्वीकार करते हैं और मानते हैं कि व्यक्ति भी इस संरचना का एक इकाई है, एक महत्वपूर्ण इकाई है, लेकिन वह उसकी अंतःक्रिया के लिए सामाजिक और सांस्कृतिक भूमिकाओं के रूप में नहीं लेते, बल्कि वो उनका कहना है कि अंतःक्रिया व्यक्ति केवल व्यक्तियों के बीच अंतःक्रिया मानते हैं और वो व्यक्ति अपने स्वयं के एक्सपीरियंस के बेसिस पे ही करता है वो क्रिया। यह ब्लूमर का कहना है। नेक्स्ट है विधि या मेथोडोलॉजी। इन्होंने आगमनात्मक उपागम या इंडक्टिव अप्रोचेस को फोकस किया है, क्योंकि यह व्यक्ति को इम्पोर्टेंट मानते हैं समाज में और यह मानते हैं कि व्यक्ति के स्व के आधार, स्व व्यक्ति अपने स्व के आधार पर दुनिया का या समाज का निर्वचन करता है और इसके परिणाम स्वरूप प्रत्युत्तर देता है और इसी प्रत्युत्तर के पश्चात आगमनात्मक या इंडक्टिव रूल्स बनाता है। तो इन्होंने निगमनात्मक उपागम को अस्वीकार किया है और इसके साथ ही बहुत सारी विधियाँ हैं, जैसे अन्वेषणात्मक, एक्सप्लोरेटरी, गुणात्मक, क्वालिटेटिव, इंस्पेक्शन, निरीक्षण, ऑब्जर्वेशन, अवलोकन। इस पद्धति द्वारा हम इस स्टडी को कर सकते हैं और समाज को, अपने समाज को समझ सकते हैं, क्योंकि यह जो विधि है वो व्यक्ति का अध्ययन करता है और व्यक्ति की जो व्यवहार है, क्रियाएं हैं, वो निरंतर परिवर्तित होती रहती हैं, बदलती रहती हैं, तो हम व्यक्ति के आधार पर समाज को समझ सकते हैं, यह इनका मानना है। ये चार इनकी महत्वपूर्ण पहलू हैं जो इन्होंने अंतःक्रियावाद के सिद्धांत पे दिया है। इसको आपको जानना बहुत ज़रूरी है और इससे इनको बहुत बड़ी ख्याति भी मिली। जो इनकी बुक है 1969 में symbolic Interactionism से इन्होंने अपनी इस सिद्धांत को ऊंचाइयों के शिखर पर पहुंचाया है। Okay, thanks for watching.